Friends, welcome to Education Zone channel. इस चैनल में हम इंटरनेशनल रिलेशन के बारे में बात करने वाले हैं। और इंटरनेशनल रिलेशन अब देखो तो CUET PG जो पॉलिटिकल साइंस है <clears throat> उसका एक बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट है। तो आपके सिलेबस में लिबरलिज्म और realism करके दो टॉपिक दिया है। तो इस टॉपिक में हम जो सबसे important school of international relation है हम उसको डिस्कस करेंगे। और उस स्कूल से मुझे लगता है कि जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं वो सारे क्वेश्चन आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे कि उससे ज़्यादा क्वेश्चन आपके नहीं बनेंगे उससे। सो, सबसे पहले तो इंटरनेशनल रिलेशन का मतलब हम शुरू करते हैं समझना, और फिर हम थ्योरेटिकल अप्रोचेस देखेंगे कि इंटरनेशनल रिलेशन को समझने के लिए कौन-कौन से अप्रोचेस का इस्तेमाल किया जाता है। तो इंटरनेशनल रिलेशन होता क्या है, पहले इंटरनेशनल समझने के लिए आपको इंटर और नेशनल के बारे में समझना होगा। नेशन कहने का मतलब होता है कि एक पर्टिकुलर बॉडी जिसके चार कंपोनेंट हो, उसमें पहला कंपोनेंट जो है वो है आपका कि उसका एक फिक्स टेरिटरी हो। दूसरा कंपोनेंट जो है वो है कि उसके पास अपनी एक पॉपुलेशन हो। तीसरा कंपोनेंट है कि उसके पास अपनी एक गवर्नमेंट हो, सरकार हो। और चौथा कंपोनेंट ये है कि उसके पास अपनी एक सोवरेनिटी हो, संप्रभुता हो। तो मेनली जो नेशन स्टेट का कंसेप्ट है वो 1946 में आपको, सॉरी, 1648 में आपको मिलेगा, जो ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया हुआ था वहाँ से सामने निकल के ये जो नेशन का कंसेप्ट है वो सामने आया था कि नेशन को सब ऐसे समझने लगे कि एक नेशन ऐसा होगा जिसकी सोवरेनिटी की इज्जत सारे करेंगे और उसके इंटरनल मैटर में कोई भी देश you know interfere नहीं करेगा। तो जो 1648 में ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया हुआ था, इस ट्रीटी ने ही मेनली जो नेशन और जिसे हम स्टेट की बात कहते हैं, तो वो स्टेट का कंसेप्ट यहीं से सामने निकल के आया था। जब से ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया हुआ उस समय से जो नेशंस थे उनके बीच के जो अंतर्राष्ट्रीय जिसको हम बोलते हैं, उनके बीच के जो के जो के जो रिश्ते थे उनको अब हम इंटरनेशनल समझने लगे। तो पहला तो ये हो गया कि इंटरनेशनल क्या होता है, इंटरनेशनल समझ लेना बहुत ज़रूरी है। दूसरा है रिलेशन, आप जानते ही है संबंध। तो नेशन यानी स्टेट, स्टेट जिनके पास सोवरेनिटी हो उनके बीच के जो रिलेशन को हम पढ़ते हैं, समझते हैं, उसको हम इंटरनेशनल रिलेशन बोलते हैं। और सबसे पहला जो स्कूल ऑफ इंटरनेशनल रिलेशन है वो realism है। realism को समझने से पहले मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड बताना बता देना चाह रहा हूँ कि realism एक्चुअली फोकस में कैसे आया था। देखो एक्चुअली हुआ क्या कि जो 1648 का दौर था, जिसको हम ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया से रिलेट करके पढ़ते हैं, और वहाँ से लेके जो हमारा वर्ल्ड वॉर हुआ 1914 तक, इस समय तक देशों के बीच में एक जो रिलेशन एस्टेब्लिश हुआ उसको हम सॉरी उसको हम वेस्टफेलियन वर्ल्ड ऑर्डर से समझते हैं। वेस्टफेलियन वर्ल्ड ऑर्डर से। वेस्टफेलियन वर्ल्ड ऑर्डर क्या था कि इस समय में जो आ, मतलब पूरा का पूरा इंटरनेशनल रिलेशन है, पूरा का पूरा जो सिस्टम है वर्ल्ड अफेयर का, उसमें कोई भी ऐसा बॉडी नहीं था जो नेशन स्टेट्स को कंट्रोल कर सके या कोई लॉ एंड ऑर्डर बना सके। यानी कि इंटरनेशनल लॉ नहीं थे उस समय में। टोटल हम कह सकते हैं कि अराजकता थी। आप ऐसे समझो, जो बिलियर्ड बॉल मॉडल दिया गया है उसके थ्रू आप वेस्टफेलियन वर्ल्ड ऑर्डर को समझ सकते हो कि ये सारे जो स्टेट थे, इन स्टेट्स के पास में मतलब कि अपनी सॉवरेनिटी तो थी, पर इन स्टेट्स के ऊपर में कोई पावर नहीं था, कोई ऐसा ग्लोबल गवर्नेंस गवर्नेंस की बात नहीं थी। तो ये स्टेट अपने मोनोपोली के अनुसार आपस में बिहेव करते थे, कोई इंटरनेशनल लॉ नहीं था। और इसीलिए होते यहाँ पे ये रहता था कि ये सारे स्टेट हमेशा अपने शक्तियों को बढ़ाना चाहते थे, अपनी पावर को बढ़ाना चाहते थे। पावर को इसलिए बढ़ाना चाहते थे क्योंकि इनके ऊपर कोई सिक्योरिटी नहीं थी। इनको पता था कि अगर कल से ये मेरे से ज़्यादा पावरफुल हो गया तो फिर ये मुझे दबा देगा। तो ये चीज़ें जो हैं वो धीरे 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 जिसको हम बोलते हैं पावर गेम, या जिसको हम कह सकते हैं बैलेंस ऑफ पावर, तो ये एक टर्म आता है बैलेंस ऑफ पावर। इसमें एक्चुअली होता ये है कि हर नेशन जो है, हर स्टेट जो है, वो अपने पावर को बढ़ाना चाहता है, मतलब किसी भी कीमत पे वो अपने पावर को बढ़ाना चाहता है। <clears throat> अब पावर बढ़ाने के दो you know प्रकार हो सकते हैं, पावर बढ़ाने के दो तरीके हो सकते हैं। पहला तरीका ये हो सकता है पावर बढ़ाने का कि वो अपने आर्म्स को, अपने हथियार को बढ़ाए। दूसरा ये हो सकता है कि वो संधि करे, यानी कि अलायंस बनाए। तो दो तरीके होते हैं बैलेंस ऑफ पावर में अपने पावर को बढ़ाने का। पहला होता है कि आप आर्म्स बढ़ाओ, यानी कि अपने हथियार, जितने भी हथियार आपके पास है उसमें वृद्धि करो। दूसरा होता है कि आप जो है सो अलायंस बनाओ, आसपास जितने भी दो मतलब देश है उनसे आप मतलब ट्रीटी करो, संधि करो, अलायंस बनाओ, ताकि आप एक स्ट्रॉन्गर ग्रुप बन के बाहर आओ। इसके कारण हुआ क्या कि आर्म्स रेस बहुत ज़्यादा होने लगे, हथियार बढ़ने लगी, सब एक दूसरे को देख के अपना अपना हथियार बढ़ाते रहते थे। तो यहाँ पे जो वेस्टफेलियन वर्ल्ड ऑर्डर था उसमें एक बहुत बड़ी खामी ये थी कि ग्लोबल लेवल पे कोई ऑर्डर नहीं था, ग्लोबल ऑर्डर नहीं था, कोई ग्लोबल लॉ नहीं था, इंटरनेशनल लॉज नहीं थे। तो देश जो है अपने मन अनुसार ट्रीटी करते रहते थे। 1914 में जो वर्ल्ड वार वन हुआ उसमें सबसे ज़्यादा क्रिटिसिज्म इसी चीज़ को मिला है कि इंटरनेशनल रिलेशन में कोई लॉ नहीं था या ग्लोबल लेवल पे कोई, क्या हम बोल सकते हैं कि कोई ऑर्डर नहीं था। तो वर्ल्ड वार वन होने का सबसे बड़ा कारण वेस्टफेलियन वर्ल्ड ऑर्डर को ही माना जाता है कि जो, जो देश थे वो आपस में एकदम रैंडमली इंटरेक्ट करते थे और उनमें कोई एक कंटिन्यूटी नहीं थी, फालतू का सब अलायंस करते थे और इसी के कारण वॉर हुआ। वर्ल्ड वॉर वन आप देखोगे तो बहुत सारी ट्रीटीज़ के कारण ही लगभग जितनी भी यूरोपियन पावर्स है वो वॉर में आ गई थी। तो सबसे पहले कि इसका क्रिटिसिज्म जो दिया वो लिबरल स्कूल थे। सो वुड्रो विल्सन का 14 पॉइंट स्पीच है, मैं एक लेक्चर में उसको भी कवर करूंगा, अभी मैं शॉर्टली बताता हूं क्योंकि realism जो है वो सबसे आ, हम कह सकते हैं मेन स्ट्रीम स्कूल है और सबसे मेन स्कूल है, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन realism से ही आते हैं। इस बार भी जो आपका CUET PG का हुआ है उसमें realism से ही क्वेश्चन आया है। तो वुड्रो विल्सन साहब जो थे उन्होंने वर्ल्ड वार वन के ख़त्म होने के बाद उन्होंने एक 14 पॉइंट स्पीच दी और उसमें उन्होंने एक न्यू ग्लोबल ऑर्डर की बात रखी। उन्होंने कहा कि देखो ये जो मेनली वॉर्स हुए हैं ये वॉर्स इसलिए हुए हैं क्योंकि हम इन्हें रोक नहीं पाए, हमने कोई इंटरनेशनल लॉ नहीं बनाया और उस समय वर्ल्ड वार वन को जो बिगेस्ट वॉर कहा जाता था, तो ऐसा वॉर ना हो फर्दर में, इसीलिए उन्होंने कुछ थ्योरीज दी थी कि सबसे पहले तो कि हम जो एक लीग ऑफ नेशन की संस्थापना करेंगे। तो जो लिबरल स्कूल ऑफ थॉट वाले होते हैं वो मेनली इसी चीज़ की बात करते हैं कि हमें ग्लोबल सिक्योरिटी की बात करते हैं, वो एक आ, बात करते हैं कि स्टेट नेशन स्टेट के ऊपर एक ऐसी एंटिटी होनी चाहिए, बॉडी होनी चाहिए जो सब में एक you know law बनाए और एक मतलब कि जैसे हमारे डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में हम देखते हैं कि हम लॉ के कारण और गवर्नमेंट के कारण एक है ना ऑर्डर में रहते हैं, वैसे इंटरनेशनल रिलेशन में भी एक ऑर्डर मेंटेन्ड हो। लेकिन हुआ इसका उल्टा। नाइनटीन फोर्टीन, नाइनटीन नाइनटीन में जब वुड्रो विल्सन ने ये 14 पॉइंट स्पीच दी, उन्होंने लीग ऑफ नेशन की संस्थापना की बात करी कि हाँ लीग ऑफ नेशन एक होना चाहिए, पर उसके बाद हुआ कुछ बहुत ही उल्टा। वर्ल्ड वार वन के बाद ये एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि वर्ल्ड वार टू नहीं होगा, लेकिन मात्र 20 साल के बाद 1939 में एक ऐसा वॉर हुआ जो वर्ल्ड वार वन से, अगर आप इंटेंसिटी और मैग्नीट्यूड की बात करो तो वो वर्ल्ड वार वन से बहुत ही ज़्यादा बड़ा वॉर था, बहुत पावरफुल वॉर था। उसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि वर्ल्ड वार वन में फिर भी जो मेनली लोग मरे थे वो सैनिक थे। वर्ल्ड वार टू में जो लोग मरे वो सैनिक नहीं थे, उसमें मैक्सिमम लोग जो मरे वो सिविलियंस थे। तो ये एक ऐसा वॉर हुआ वर्ल्ड वार टू जिसने मतलब कि जो लिबरलिज्म था, ये जो इंटरनेशनल रिलेशन में एक स्कूल आया था कि एक ग्लोबल सिक्योरिटी होगी, लोग ऐसे नहीं करेंगे, उसने उसकी नींव हिला दी कि यार मतलब ये क्या हो रहा है। वर्ल्ड वार वन के बाद सबसे बड़ा जो वॉर हम जिसको मान के चल रहे थे, अब ऐसा वॉर हो चुका है जो वर्ल्ड वार वन से भी बहुत ज़्यादा बड़ा है। वहाँ से एक स्कूल ऑफ थॉट आता है इंटरनेशनल रिलेशन में जिसको हम बोलते हैं realism. तो realism जो है वो किस चीज़ में बिलीव करता है, लिबरलिज्म से या realism कैसे समझता है? तो सबसे पहले हम उसी को यहाँ पे समझना स्टार्ट करते हैं। सारी पॉइंट्स, एक एक पॉइंट्स इस लेक्चर में लिख दी गई है, जो कि आपको मतलब एक क्वेश्चन भी ऐसा नहीं होगा जो इस लेक्चर से बाहर से आएगा। उससे पहले मैं realism स्टार्ट करने से पहले एक चीज़ बता देना चाह रहा हूँ कि हमारा कोर्स जो है वो पंद्रह नवंबर से शुरू हो जाएगा, पंद्रह नवंबर से क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी और आपको इसी तरह की लेक्चर्स, वीडियो, बहुत ही क्वालिटेटिव लेक्चर और टेस्ट सीरीज़, मॉक सारे मिलेंगे। अभी हमारा एडमिशन प्रोसेस चल रहा है, फ़ी बहुत ही कम है, हमने तीन हज़ार रुपये फ़ीस रखी है इसकी। और ये फ़ीस में आप मतलब मान के चलो कि जब तक आपका सिलेक्शन नहीं हो जाता है आप तब तक पढ़ते हो। तो पंद्रह नवंबर से कोर्स स्टार्ट हो जाएगा, हम अपनी क्लासेस स्टार्ट कर देंगे। गूगल मीट पे हम लाइव क्लास लेते हैं, जितने भी बच्चे आते हैं वो गूगल मीट पे जुड़ जाएंगे और वहीं पे हम अपना जो भी टॉपिक है वो एकदम सिस्टमेटिक वे में और एक एक लेक्चर ऐसे डिस्कस करते हैं कि वहाँ से अलग क्वेश्चन आ ही नहीं सकता। जैसे ये आप पीडीएफ देख लेना, realism में इससे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं होगा, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं realism में। तो realism के जो मेन थिंकर है उसमें आ, सबसे पहले थुसाइडिडस आते हैं, आ, उसके बाद निकोलो मकियावेली आते हैं, थॉमस होब्स आते हैं, जीन जैक रूसो आते हैं, ई एच कार आते हैं, हैंस जे मॉर्गेंथो आते हैं, you know Reinhold Niebuhr आते हैं, केनिथ वॉल, जॉन मरसाइमर, फरीद फरीद जकारिया। तो realism जो स्कूल है आ, उसका अगर हम नींव देखें, फाउंडेशन देखें, तो फाउंडेशन इसका मेनली स्टार्ट हो जाता है आपका थुसाइडिडस से। थुसाइडिडस एक बहुत ही एंशिएंट थिंकर है, लेकिन उनकी जो आइडियोलॉजी थी वो आज के रियलिस्ट से मिलती है। देखो रियलिस्ट सबसे पहले बेसिकली समझो वो समझते कैसे हैं। रियलिस्ट समझते हैं कि हम जो लोग हैं ना, हम उतने अच्छे लोग नहीं हैं, people we are not so good, हम हम हमेशा पावर के लिए जाते हैं, हम ग्रीडी हैं, हम नास्टी है, ब्रूटल है। तो जो थॉमस होब्स का था ना कि लोग जो है वो नास्टी, ब्रूटल, क्रूएल होते हैं, realism यही समझ के चलता है कि भाई हम जो हैं हम नास्तिक, सॉरी नास्तिक बोल रहा हूँ मैं, <laughs> हम जो है वो हम क्रूएल होते हैं, हम बहुत ज़्यादा you know brutal होते हैं, हम हमेशा अपने लिए ही सोचते हैं। तो पहला तो कि लोगों को लेके realism की थिंकिंग ऐसी है। दूसरा बात है कि जब अब हम ऐसे होते हैं तो फिर देखो थॉमस होब्स ने बात की थी, अगर आप पॉलिटिकल थ्योरी में आपको याद होगा, थॉमस होब्स ने सोशल कॉन्ट्रैक्ट की बात की थी। तो थॉमस होब्स ने कहा कि देखो स्टेट ऑफ नेचर में हम ऐसे थे कि हम नास्टी, ब्रूटल, क्रूएल थे, इसीलिए क्योंकि इससे सबको दिक्कत हो रही थी, क्योंकि सब एक दूसरे को मार रहे थे, एक टोटल you know anarchy फैली हुई थी, इसीलिए हमने मिलकर एक सोवरेन को चुना और हमने उसको एब्सोल्यूट बना दिया। तो एब्सोल्यूट मोनार्की जिसको हम बोलते हैं ना कि एकदम से पावर हमने दे दिया राजा को कि राजा जो चाहेगा वही करेगा, लॉ एंड ऑर्डर वही एस्टेब्लिश करेगा। तो थॉमस होब्स ने पॉलिटिकल थ्योरी में इस थ्योरी का इस्तेमाल करके कहा कि हम जिस सोवरेनिटी को बनाने जा रहे हैं वो एब्सोल्यूट है, कोई उसके पावर को चैलेंज नहीं कर सकता, क्योंकि सोवरेनिटी ही है जिसके कारण हम एक ढंग का जीवन जी रहे हैं। अगर वो ख़त्म हो गया तो फिर हम वापस वैसे ही हो जाएंगे, नास्टी, ब्रूटल, क्रूएल वगैरह।
Realism की बात अगर हम करते हैं इंटरनेशनल रिलेशन में तो मेनली इसके फादर यहाँ पे हैंस जे मॉर्गेंथो को माना जाता है। मॉर्गेंथो ने इस थ्योरी का इस्तेमाल किया और उन्होंने कहा कि देखो जो इंटरनेशनल रिलेशन है वहाँ पे तो एनार्की है, वहाँ पे तो कोई सोवरेन है नहीं, तो वहाँ पे जो स्टेट होते हैं ना उनको ऐसे सोच के नहीं चलना चाहिए कि सामने वाला मेरे लिए कभी कुछ अच्छा करेगा। वहाँ पे स्टेट को हमेशा खुद को प्रोटेक्ट करते हुए चलना चाहिए और खुद के पावर को मैक्सिमाइज करना चाहिए, खुद के पावर को बढ़ाना चाहिए। और एक्चुअली में इन्होंने जो आर्म्स रेस है, संधि है, ट्रीटी है, उसको लेजिटिमेसी दे दी कि भाई अगर स्टेट ये नहीं करेगा, अगर स्टेट अपने पावर को नहीं बढ़ाएगा तो कल को कोई दूसरा स्टेट जो है सो उसको दबा देगा। तो realism मेनली इसी आइडिया के सेंट्रिक है, ठीक है। हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट में मैंने आपको बता दिया था कि पहली वर्ल्ड वॉर जो 1914 से 1919 के बीच में हुई थी, वहाँ पे एक liberal school of international relation सामने आया था जिसको आइडियलिस्ट स्कूल भी कहा जाता था, क्योंकि मेनली वो बहुत अच्छी अच्छी बातें करते थे कि हम लोग अच्छे हैं, हम आपस में मिलजुल के रहेंगे और कभी कुछ नहीं होगा। But soon after the formal end of war in Paris Peace Conference 1919 to 1920, fascism emerged in many European countries, which majorly included Italy under Mussolini and, uh, Mussolini and Germany under Hitler. तो मेनली मैंने आपको बताया ना कि जैसे ही वर्ल्ड वॉर वन ख़त्म हुआ, आपको देखने को मिलता है कि फासिज्म आ जाता है इटली में, जर्मनी में जो है सो डिक्टेटरशिप आ जाती है नाजीज़ की। तो उसके बाद ग्रेट डिप्रेशन आता है 1930 में, और फिर 1939 में फिर से जो वॉर है, जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ऐसा वॉर कभी नहीं होगा, उससे बड़ा वॉर हो जाता है कब? उससे बड़ा वॉर, उससे बहुत ज़्यादा बड़ा वॉर जो है वो 1939 में ही हो जाता है। सो, क्या-क्या जो फैक्टर थे वो रिस्पॉन्सिबल थे वॉर के? जो क्रिटिसिज्म आता है वो mainly liberal school of thought पे आता है। क्रिटिसिज्म ये है कि पहला तो भाई ये है कि जो फेलियर है, फेलियर ऑफ आइडियलिस्ट ट्रेडिशन, जो लिबरल है, जो क्लासिकल लिबरलिज्म है, उन्होंने मतलब ऐसा एक्सपेक्ट ही नहीं किया था कि ऐसे चीज़ें होंगी, तो उनका जो थ्योरी था, जो थियोरेटिकल फाउंडेशन था, वो फेल कर गया पूरा। The hope of those having faith in the principle of collective security faced a major setback. जैसे वुड्रो विल्सन साहब थे तो उन्होंने वो सोचते थे कि हम कलेक्टिव सिक्योरिटी की बात करेंगे, देश एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। यहाँ पे सपोर्ट की तो बात छोड़ो, देश एक दूसरे को, और हम कह रहे हैं कि जो वर्ल्ड वॉर टू हुआ उसमें तो एक बहुत बड़ा you know मतलब कि एक रेस को ख़त्म करने की बात करी गई ना, तो वहाँ पे आप एक मैसेकर देखने को मिलता है ज्यूज़ का, यहूदियों का। तो ये जो पूरी की पूरी आइडियोलॉजी थी आइडियलिस्ट की, लिबरल की, कि लोग काफ़ी अच्छे होते हैं, वो एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे, हम कलेक्टिव सिक्योरिटी की बात करेंगे, ये तो टोटली फेल कर गया है ना। International institution established on liberal foundation after first world war, जैसे लीग ऑफ नेशन, तो लीग ऑफ नेशन भी फेल कर गया। मेनली इसमें लीग ऑफ नेशन में जो था, आप देखोगे कि वुड्रो विल्सन साहब ने इसको, इसका आइडिया तो दिया था, पर यूएसए इसका पार्ट नहीं था, इसका पार्ट था यूके और फ्रांस। और यूके यानी यूनाइटेड किंगडम, ब्रिटेन और फ्रांस जो है वो जर्मनी को अपीज करने में लग गए, तो ये इंस्टीट्यूशन भी टोटली फेल कर गया।
सो, ये सारी चीज़ें जो है वो क्रिटिसिज्म हुई किन की, ये क्रिटिसिज्म हुई लिबरल स्कूल की। और इसके मतलब लिबरल स्कूल के कॉन्ट्राडिक्शन में एक स्कूल आया जिसको हम रियलिस्ट बोलते हैं। अब हम फीचर देखते हैं realist understanding of international politics की। तो पहला क्या है पॉइंट कि it it is hard headed, devoid of wishful thinking and deluded moralising. कि हम अच्छी अच्छी जो चीज़ें सोच के चलते हैं दिमाग में, भाई दुनिया ऐसे नहीं चलता है। आपको पता है दुनिया काफ़ी जुल्मी है, मतलब बहुत ब्रूटल है, क्रूएल है। आपको ये समझ के जीना है, ऐसा ना समझ के नहीं जीना है कि आप बाहर निकलोगे और कोई अपना हेल्पिंग हैंड आपकी तरफ बढ़ा देगा और आपको बहुत कुछ अच्छा कर देगा। नहीं, दुनिया काफ़ी मतलब ब्रूटल है। आपको ये समझ के, हो सकता है एक्सेप्शन हो, हो सकता है कुछ लोग अच्छे हों, लेकिन आपको ये समझ के चलना है कि दुनिया अच्छी नहीं है और उस हिसाब से अपने लिए पॉलिसीज़ बनानी है। ऐसा थिंकिंग किसका है? रियलिस्ट लोगों का है। So the central objective of international politics is to maximize self interest of a state. इसलिए सबसे ज़्यादा तुम क्या कर सकते हो, अपने सेल्फ इंटरेस्ट के लिए काम करो, which are based upon क्या, पावर। वो किस चीज़ पे बेस्ड है? पावर पे बेस्ड है। So it believed in power politics model of international relation. तो ये पावर पॉलिटिक्स पे बिलीव करते हैं कि भाई अगर हम पावरफुल होंगे तो कोई हमको, सही सच बात भी है, अगर आप अपने लाइफ में ही देख लो कि अगर आप पावरफुल नहीं होंगे तो फिर आपकी मदद कोई नहीं करेगा। अब आप पावरफुल हो तो हो सकता है कि आपको लोग एकदम से विशफुली आपको आके हेल्प कर दे कि हाँ आपको लगे कि नहीं नहीं ये तो काफ़ी अच्छा आदमी है, लेकिन वो हेल्प भी किस कंडीशन में कर रहा है। वो अमेरिका की हेल्प करना सब चाहते हैं, क्यों? क्योंकि उसको हेल्प एक तो चाहिए नहीं, दूसरी चीज़ ये है कि वो इतना पावरफुल है कि लोगों को पता है कि अगर हम उसकी हेल्प करेंगे ना आज थोड़ी सी भी, तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि कल को वो मेरी बहुत बड़ी हेल्प कर देगा। ये मतलब आप सोसाइटी में कोई रिच लोग होते हैं, जो अमीर लोग होते हैं, उनके साथ भी ये देखते होंगे कि लोग उनके आसपास घूमते रहते हैं, ठीक है। तो मेनली ये रियलिस्ट टेंडेंसीज को दिखाता है। तो मेनली ये पावर पॉलिटिक्स मॉडल पे रिलाई करते हैं। और यहाँ पे जैसे क्वेश्चन, अब आप देखो कि यहाँ से आपको इंटरनेशनल रिलेशन में जितने भी चीज़ें हैं ना, जितने भी पॉइंट है realism को लेके, वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो ई एच कार ने एक बुक लिखी थी द ट्वेंटी ईयर क्राइसिस, 1999 से 1939 के बीच में जो भी चीज़ हुआ उसको दर्शाने के लिए, और उसमें उन्होंने बताया कि कैसे नेशन जो है वो फेल किए, लीग ऑफ नेशन कैसे फेल हुआ। तो यहाँ से क्वेश्चन आपको उठ के आ जाता है कि ये जो बुक है वो कब लिखी गई थी, किसके द्वारा लिखी गई थी और किस कॉन्टेक्स्ट में लिखी गई थी। अब हम अपना जो सबसे इम्पोर्टेंट थिंकर है उनको स्टार्ट करते हैं, और जो सबसे मेन डोमिनेटिंग स्कूल रहा realism में, क्लासिकल realism, उसकी बात करते हैं, ठीक है। सो, मतलब क्लासिकल realism की अगर हम बात करें तो इसमें जो की थिंकर है वो सबसे पहले थुसाइडिडस है, जिन्होंने लिखा था the history of Peloponnesian war.
और दूसरे है सुन त्ज़ु, जिन्होंने लिखी थी book the art of war. तीसरे है मैकियावेली, जिन्होंने बुक लिखी थी द प्रिंस। फिर है होब्स, जिन्होंने लिखी थी लेवियंथन। और जो सबसे आखिरी में और सबसे इम्पोर्टेंट realism के थिंकर इंटरनेशनल रिलेशन में वो है हैंस जे मॉर्गेंथो। इन्होंने लिखी थी politics among nation, the struggle for power and peace. तो इन्होंने ये किताब लिखी थी हैंस जे मॉर्गेंथो ने, politics among nation, the struggle for power and peace. और आप जब देखोगे तो ये सारे थिंकर भी इम्पोर्टेंट है, पर ये सारे थिंकर जो है ना ऊपर वाले, जो ये चार थिंकर है, इसको हम कह सकते हैं कि इनके आइडियाज़ के फाउंडेशन पे realism की नींव रखी गई थी। मतलब इनके आइडियाज़ जो थे ना, अ, उनके बेसिस पे हम realism को समझते हैं। इनका डायरेक्टली इंटरनेशनल रिलेशन में कोई कंट्रीब्यूशन खास नहीं था। मेनली जो इंटरनेशनल रिलेशन में कंट्रीब्यूशन था वो हैंस जे मॉर्गेंथो का था। तो <clears throat> की एजम्पशन क्या है, ये क्या मान के चलते हैं, जो रियलिस्ट है वो क्या मानते हैं? पहला तो कि negative view of human nature, भाई ह्यूमन नेचर को सही नहीं समझते हैं, ये समझते हैं कि ह्यूमन नेचर जो है वो हमेशा पावर हंग्री रहता है, ग्रीडी रहता है। दूसरा है कि in state manifesting a larger reflection of human behaviour, और चूंकि स्टेट भी तो ह्यूमन से ही बना है तो स्टेट के अंदर में भी बहुत ज़्यादा जो चीज़ें हैं वो ह्यूमन जैसे ही हैं, यानी स्टेट भी पावर की तरह जाएगा। State is driven by a ceaseless desire to achieve more and more power. State जो है सो हमेशा ये कोशिश करता है कि ज़्यादा से ज़्यादा, ज़्यादा से ज़्यादा मैं पावर को कंसंट्रेट करूँ। Self interest of state is above all moral principle and ethical consideration. ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है। मॉर्गेंथो के एक प्रिंसिपल जो सिक्स प्रिंसिपल है उसमें एक प्रिंसिपल यही है कि जो सेल्फ इंटरेस्ट होता है ना स्टेट का, वो कोई भी मोरल और इथिकल प्रिंसिपल से ऊपर होता है। आप ये सोचोगे कि ये चीज़ मोरली गलत है इसलिए ये आदमी ये काम नहीं करेगा, ऐसा नहीं होता है। मोरली गलत हो, इथिकली गलत हो, ये तो बाद की बात है। अगर उसको लग रहा है कि उसका फ़ायदा इससे हो जाएगा तो वो, वो काम करेगा, चाहे वो कोई भी हो, आपका दोस्त हो या आपके आसपास के लोग हो, इवन परिवार वाले हो। अगर उनको लग रहा है कि ये चीज़ करने से उनको प्रॉफिट मिल सकती है तो फिर वो प्रॉफिट लेंगे आपका, चाहे उससे बहुत बड़ा नुकसान हो जाए उनको कोई, मतलब कि ये होता है जो रियलिस्ट थिंकिंग होती है। और रियलिस्ट थिंकिंग कहता है कि मोरल और प्रिंसिपल या इथिकल कंसिडरेशन जो है वो सेल्फ इंटरेस्ट से बहुत बड़ा है, ठीक है। तो ह्यूमन नेचर के बारे में इनका सबसे पहले तो कि ये, ये पॉइंट था ना। उसके बाद है कि, अ, realist adopts a very pessimistic view of human nature. बहुत ही निगेटिव व्यू इन्होंने देखा है कि उसमें ह्यूमन नेचर में चेंज नहीं हो सकता है, ये इंटायरली सेल्फ सेंटर्ड होते हैं। और मैकियावेली ने तो डिफाइन किया ना ह्यूमंस को कि they are insatiable, arrogant, you know, crafty, shifting, so and, uh, above all malignant, iniquitous, violent, savage. तो इन्होंने, uh, बहुत सारे you know negative terms use किए हैं कि ह्यूमन ऐसे ही होते हैं कि हम जो है सो बहुत ही ज़्यादा, uh, ऐसे लोग होते हैं कि जैसे मैकियावेली ने एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन लिखी, अ, बोली थी कि अगर मान लो कि आप किसी भी आदमी को, मतलब आप किसी भी आदमी के पिता की हत्या कर दे रहे हो ना, तो हो सकता है कि वो आपसे उतना ज़्यादा बदला नहीं लेगा, लेकिन आप अगर उ-, उसके पैट्रीमोनी को, यानी कि अगर उसके पिता ने जो उसको धन दिया था, अगर आप उसको ले ले रहे हो तो फिर वो आदमी आपसे बहुत ज़्यादा बदला लेने के सोचेगा, यानी कि मनी ग्रीड ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ह्यूमन रिलेशन से, ऐसा मैकियावेली का कहना था। होबस, अ, सॉरी, अ, थॉमस होब्स ने डिफाइन किया था ह्यूमन को as a non rational appetites, you know, aversion, मतलब कि सारी निगेटिव चीज़ें थॉमस होब्स ने बोल दी थी, इसलिए थॉमस होब्स ने बोला था कि एक एब्सोल्यूट स्टेट होना चाहिए। For both Morgenthau and Thucydides, the essential continuity of power-seeking behavior of a state is rooted in the biological drive of human being. ऐसा किसने बोला था? ऐसा बोला था मॉर्गेंथो और सोसाइडी, थुसाइडिडस ने कि इंटरनेशनल रिलेशन में मेनली वही चीज़ें होती है जो हम आम जीवन में महसूस करते हैं। अब <clears throat> सबसे इम्पॉर्टेंट और जहाँ से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन बनता है वह है आपका हैंस जे मॉर्गेंथो और उनके छः प्रिंसिपल। हैंस मॉर्गेंथो जो है वो रियलिस्ट ट्रेडिशन में अगर आप देखो तो सबसे इंपॉर्टेंट थिंकर है। He is often called the pope of international, uh, you know relation. His major writings अगर आप देखोगे तो पहली तो है scientific man versus power politics. तो आ-, ऐसे मेनली आप जानते हो कि वो पॉलिटिक्स अमॉन्ग नेशन है, बट इन्होंने और भी किताबें लिखी थी, मे बी आपका फ्यूचर में क्वेश्चन उससे बन सकता है। तो पहली जो किताब लिखी थी 1946 में वो लिखी थी उन्होंने scientific man versus power politics. उसके बाद जो किताब लिखी थी 1948 में वो था पॉलिटिक्स अमॉन्ग नेशन। उसके बाद 1951 में इन्होंने एक किताब लिखी थी in defence of international interest, और फिर 1960s में इन्होंने एक किताब लिखी थी the purpose of American politics. तो ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप नोट कर सकते हो, क्योंकि क्वेश्चन यहाँ से अगर realism के बनने होंगे तो एकदम प्योरली क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं। Echoing Machiavellian and Hobbesian assumption of human, uh, nature, he calls political man an innately selfish creature with, with an insatiable, uh, urge to dominate others. So, uh, मतलब समझ रहे हो ना आपकी, इसका मतलब मेनली यही है कि जो ह्यूमन है वो दूसरे को हमेशा नीचा दिखाना चाहता है, डोमिनेट करना चाहता है। So he <clears throat> urged, uh, foreign policy of officials to maintain a balance of power. तो इन्होंने मेनली कहा कि आपको अपनी शक्तियाँ बढ़ा, बढ़ाते रहनी है, जो स्टेट है उनको अपना पावर बढ़ाते रहना है। Morgenthau defined power as man's control over the mind and action of other man. Power का मतलब क्या होता है, अगर एक आदमी दूसरे आदमी के मन और उसके एक्शन पे कंट्रोल कर ले रहा है तो उसी को हम पावर कहते हैं, according to Morgenthau. Now he have given the six principle of, uh, you know international relation के जो छः सिद्धांत हैं वो कैसे होंगे, तो वो मेनली देखो क्या है। पहला जो सिद्धांत है, फर्स्ट प्रिंसिपल ऑफ मॉर्गेंथो इज कि that politics is governed by objective laws which have their root in human nature. तो मेनली तो कि पॉलिटिक्स जो है सो हमारे, हमारे ह्यूमन नेचर में जो चीज़ें बनी हुई हैं ना, उसी का एक रिफ्लेक्शन है, या हम कह सकते हैं कि कलेक्टिवली हम जब वर्क करते हैं एज अ नेशन तो हमारा जो ह्यूमन नेचर है जो कि काफ़ी ब्रूटल है, क्रूएल है, ग्रीडी है, वही सामने आता है। दूसरा है the key to understanding international politics is the concept of interest defined in terms of power. तो मेनली जो अगर आप इंटरनेशनल पॉलिटिक्स की बात करते हो तो आप पावर के टर्म में ही सारी चीज़ को डिफाइन करोगे।
पावर ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप ये अगर समझ रहे हो कि नहीं कोई आपकी मदद कर देगा तो वो नहीं है संभव। अगर करेगा भी तो तब करेगा जब आप खुद पावरफुल होंगे। The forms and nature of the state power will vary in time, place and context, but the concept of interest remain consistent. तो इसका मेनली मतलब है कि चाहे वो मोदी हो या इंदिरा गांधी हो या कोई भी you know individual leader आ जाए सामने, मेनली जो you know ये जो इंटरेस्ट है, ये इंटरेस्ट भी समय के साथ ऐसा नहीं है कि कंसिस्टेंट रहता है, ये इंटरेस्ट भी चेंज होता है, ठीक है। तो जो हमारा टाइम प्लेस कॉन्टेक्स्ट है, इसके अनुसार जो पावर का है ना वो नेचर बदलते रहता है, ठीक है। उसके बाद जो इन्होंने दी थी फोर्थ प्रिंसिपल, वो है कि यूनिवर्सल मोरल प्रिंसिपल का कोई काम नहीं है स्टेट बिहेवियर में। स्टेट जो है सो आ, मतलब अपने इंटरेस्ट के लिए, जैसे हम अपना काम करते हैं सेल्फ इंटरेस्ट के लिए, स्टेट अपना काम करता है नेशनल इंटरेस्ट के लिए। तो स्टेट हमेशा अपने नेशनल इंटरेस्ट के लिए ही काम करेगा, ये मोरल कंसिडरेशन वंसिडरेशन नाम की कोई चीज़ नहीं होती है। तो पहला आपने समझा जो प्रिंसिपल है वो ये है कि सबसे पहले तो कि ऑब्जेक्टिव लॉज जो है ना वो <clears throat> मतलब मेनली वही होते हैं जो ह्यूमन नेचर में रूटेड है, ठीक है ना। सो हमारा जो नेचर है ग्रीडी, क्रूएल और जो भी हमारा जो जो realism के अनुसार एक पेसिमिस्टिक व्यू है ह्यूमन नेचर का, वही नेचर स्टेट का भी रहने वाला है। दूसरा है कि जो इंटरेस्ट है वो मेनली क्या है, पावर में है, यानी अगर आपके पास ज़्यादा पावर है तो आप सही कर रहे हो, कम पावर है तो फिर गलत कर रहे हो, पावर बढ़ाओ, बैलेंस ऑफ पावर करो, संधि करो, आर्म्स रेस करो। उसके बाद है कि जो स्टेट का इंटरेस्ट है वो टाइम, प्लेस और कॉन्टेक्स्ट के अनुसार क्या होता है, चेंज करते रहता है, ठीक है। चौथा है कि कोई भी यूनिवर्सल मोरल प्रिंसिपल नहीं होता। पांचवा है कि जो moral aspirations are specific to a particular nation, ठीक है। There is no universally agreed set of moral principle. हो सकता है जैसे अगर हम बात करते हैं इंडिया की, तो इंडिया कहता है नो फर्स्ट यूज, या हम कहते हैं ना कि आ, सारा जो हमारा आ, दुनिया है वो हमारा परिवार है, तो वसुधैव कुटुंबकम की बात करते हैं हम। तो हमारा इंटरनेशनल रिलेशन में आप एक चीज़ देखोगे, चाहे वो पंचशील हो, चाहे वो जवाहरलाल नेहरू के समय में हो, या इवन मोदी के टाइम का भी अगर देख लो, तो हमारे इंटरनेशनल रिलेशन में आपको एक एटिट you know aggression नहीं दिखेगा। तो एग्रेशन नहीं है तो हो सकता है कि वो हमारा इंडिविजुअल मोरल कंसिडरेशन वैसा है कि हमने मतलब कि इस चीज़ को अडॉप्ट नहीं किया। हमारे मतलब आप कह लो कि हमारे संस्कार ऐसे हैं, हमारे लोग ऐसे रहे हैं जिन्होंने कभी आक्रमण नहीं किया, हम हमेशा शांति की बात करते रहे। इसलिए आप देखोगे कि इंडिया से बुद्धिज़्म निकला जो पूरे के पूरे एशिया में छाया, इंडिया छोड़ के। इंडिया में ही बुद्धिज़्म ज़्यादा नहीं फैल पाया, नहीं तो आप देखोगे कि जापान और बहुत सारे ऐसे कंट्रीज़ हैं जहाँ पे बुद्धिज़्म बहुत अच्छे रूप से व्याप्त है। तो मेनली बुद्धिज़्म का भी मैसेज शांति था, पीस था, और जैनिज़्म का भी यही मैसेज रहा है। तो आप देखोगे कि <clears throat> मेनली अगर हम बात करें तो ये इंडिविजुअली होता है कि इंडिया का हो सकता है, पाकिस्तान का नहीं होगा। पाकिस्तान का ऐसा कोई मोरल कंसिडरेशन नहीं है, उनको बम फोड़ने हैं, उनको मतलब कि अपने आवाम मतलब उनके जो लोग हैं उनके लिए उन्हें कुछ नहीं करना है, उनको मेनली डिफेंस पे खर्च करना है, उनको जो है सो टेररिस्ट को फंड करना है, तो उनका वो अलग कंसिडरेशन है। तो आप ये नहीं कह सकते हैं कि सारे जो जितने भी देश है विश्व के उनके पास एक मोरल प्रिंसिपल होगा, नहीं, इंडिविजुअली हो सकता है, मोरली ये पॉसिबल <clears throat> नहीं है। और जो इनका सबसे लास्ट पॉइंट था वो ये था कि पॉलिटिक्स जो है, जो पॉलिटिकल स्फेयर इज ऑटोनॉमस और इंटरनेशनल रिलेशन जो है वो अगर आप देखोगे तो वो ज़्यादा दूसरे सब्जेक्ट से या इस पे ज़्यादा किसी और का प्रभाव नहीं पड़ता, तो ये ऑटोनॉमस सब्जेक्ट है। <clears throat> तो मॉर्गेंथौ के मेनली ये छः प्रिंसिपल थे। आपको मॉर्गेंथौ के इन्हीं छः प्रिंसिपल से काम है, इससे ज़्यादा मॉर्गेंथौ को मैं पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। और मेनली जो इन्होंने किताबें लिखी, तो मॉर्गन मॉर्गेंथौ की जो किताबें थी आप उसको देख सकते हो। तो जो मैं फिर से एक बार नाम बता रहा हूँ, scientific man versus power politics, politics among nation, और उसके बाद है in defence of national interest and the purpose of, of American politics. तो ये चारों किताबें को आप देख सकते हो। और उसके बाद रियलिस्ट थिंकर तो थे ही, और इन्होंने पावर को कैसे समझा था, इनके छः प्रिंसिपल क्या-क्या है, और फिर इनका एक क्रिटिसिज्म आता है। इनका मेनली जो क्रिटिसिज्म आता है, खैर लिबरल तो इनका क्रिटिसिज्म करते ही हैं कि ये काफ़ी पेसिमिस्टिक व्यू रखते हैं। इनका एक क्रिटिसिज्म फेमिनिस्ट की तरफ से भी आता है, और मेनली इसमें जो प्रोमिनेंट फेमिनिस्ट है वो है ए जे टिकनर हैं। और टिकनर ने खैर इनके जो प्रिंसिपल्स है, छः प्रिंसिपल, इनको अपने टर्म्स में भी लिखा था कि ये कैसे कैसे गलत है। तो टिकनर का मेनली क्रिटिसिज्म यही है कि आप जिस realism की बात कर रहे हो या आप जिस इंटरनेशनल रिलेशन की बात कर रहे हो वो आप मेन सेंट्रिक सोसाइटी के पॉइंट ऑफ व्यू से बोल रहे हो। आप इसलिए बात क्यों कर रहे हैं क्योंकि मेल जो होते हैं वो एग्रेसिव होते हैं। आप फीमेल सेंट्रिक सोसाइटी, आप फीमेल लेंस से दुनिया को देख ही नहीं रहे हो। अगर आप फीमेल लेंस से दुनिया को देखोगे तो आपको दुनिया उतनी भी बुरी नहीं लगेगी। तो फेमिनिस्ट का एक बहुत बड़ा क्रिटिसिज्म रहा है मॉर्गेंथो को। तो <clears throat> आज के लेक्चर में हम क्लासिकल realism तक ही कर रखते हैं, फिर ये मैं कंटिन्यूटी में लेक्चर डाला करूँगा। और इसके बाद हम जो स्ट्रक्चरल realism है, मेनली केनेथ वॉल्ट्ज और मर्साइमर की जो realism है, realism का एक डाउनफॉल आया था और फिर बहुत सारे थिंकर है उन्होंने realism के लेजिटिमेसी पे क्वेश्चन उठाना स्टार्ट कर दिया, तो उसके बारे में हम मेनली देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही है, धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आप चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। और हाँ, मैं अगेन ये बता देना चाह रहा हूँ कि 15 नवंबर से हमारे कोर्स जो है वो शुरू हो जाएंगे, तो उस कोर्स को आप ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you.